हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शाश्वत शुक्ला और आप देख रहे हैं OM Tricks यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप क्लास 10th, क्लास 12th, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, इन सभी की तैयारी करने के लिए हमारे चैनल OM Tricks पर आए हो तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से आप चैनल को जरूर Subscribe करना और बेल आइकन जरूर दबा लेना। और अगर आप कुछ एक्स्ट्रा तैयारी करना चाहते हो अपनी बोर्ड परीक्षा के लिए तो और ज्यादा कोर्स आपको हमारे Unacademy पे दिए गए हैं। Unacademy का लिंक फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सभी लोग जाकर के हमें Unacademy पे फॉलो करें और वहां पे कोर्स सभी लोग देख ले दोस्तों। तो बिना समय गवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल OM Tricks में। एक और बहुत बड़ी खबर यूपी बोर्ड परीक्षा के लिए लेकर के आ चुका हूं। मगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल OM Tricks पर नए आए हो तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो के अपडेट्स आप सभी को मिल सकें। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को मैं आपको बताता हूं कि क्या अपडेट आ रहा है यूपी बोर्ड परीक्षा 2019 के लिए। यूपी बोर्ड अंतिम सूची जारी, एक सौ चौरासी परीक्षा केंद्र बनाए गए। दोस्तों अगर आपको मैं एक बात बताऊं तो आप प्लीज़ उस बात को अच्छे से सुनिएगा। दोस्तों अभी तक केवल एक सौ चौरासी केंद्र, मतलब कि एक सौ चौरासी केंद्र फिक्स कर लिए गए हैं, एक सौ चौरासी केंद्र बनाए गए हैं। अभी आगे का काम चलना है। बहुत लोग मेरे वीडियो पे कमेंट करके पूछ रहे थे केंद्र बना है, मेरा सेंटर कहाँ गया, मेरा सेंटर कहाँ गया, तो उसी के लिए ये वीडियो है, अंत तक की ज़रूर देखिएगा। यूपी बोर्ड परीक्षा अंतिम सूची जारी, एक सौ चौरासी परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। दोस्तों पहली सूची में शामिल तेरह परीक्षा केंद्र हटाए गए हैं। दोस्तों तेरह परीक्षा केंद्र ये इसलिए हटा दिए गए थे बोर्ड परीक्षा के द्वारा, इन केंद्रों पे ना तो वॉइस रिकॉर्डिंग की सिस्टम थी और ना ही कैमरा था, इसलिए यूपी बोर्ड इस बार ऐसा नहीं चाहता है कि एक भी नकल की सामग्री पाई जाए। तो अपने इन तेरह केंद्रों को यूपी बोर्ड ने स्थगित कर दिया है तथा तीस अन्य विद्यालयों को सूची जगह मिली है। तेरह हटाए हैं तो तीस अन्य विद्यालयों की सूची जारी की गई है सेंटर लिस्ट के लिए। अब ये खबर जो दोस्तों निकली है ये अमर उजाला में, में पेपर में निकली है, आगरा के पेपर में निकली है। यूपी बोर्ड परीक्षा हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा 2019 के लिए जिला केंद्र निर्धारित समिति समिति की और उस परीक्षा केंद्रों की जारी अंतिम सूची जारी कर दी गई है। जिले में एक सौ चौरासी केंद्र बनाए गए हैं। पहली सूची में शामिल तेरह परीक्षा केंद्र केंद्रों को हटाया गया है तथा तीस अन्य विद्यालयों को परीक्षा केंद्रों की सूची में शामिल किया गया है। ठीक है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से जिले के परीक्षा केंद्रों की प्राथमिक सूची दो नवंबर को जारी की गई थी। प्राथमिक सूची जो वहाँ पे जारी की गई थी दो नवंबर को, अंतिम सूची जारी होने में एक माह का समय लग गया है। दोस्तों प्राथमिक सूची में एक सौ सड़सठ परीक्षा केंद्र शामिल किए गए थे, उन पर दो चौंतीस विद्यालयों के प्रधानाचार्यों की ओर से आपत्ति और प्रत्यावेदन दिए गए थे। अधिकतर प्रत्यावेदन विद्यालयों की परीक्षा केंद्र बनाए जाने थे तथा अधिक का अधिकतर आपत्तियां परीक्षा केंद्र दूर बनाए और केंद्र पर क्षमता से अधिक परीक्षार्थी आवंटित करने के संबंध में दिए गए थे। यानी कि दोस्तों ज़्यादातर वही स्कूल केंद्र बनाए जा रहे थे जो अपने जो स्टूडेंट्स वहाँ पे पेपर देने जाते हैं उनके घरों से कम से कम 20 किलोमीटर 30 किलोमीटर दूरी पर रहते हैं, पर वो अब सेंटर हटा दिए गए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो एक और बात आ निकल के आ रही थी कि इतने ज़्यादा परीक्षा में परीक्षार्थी केंद्रों की व्यवस्था करवा रहे थे स्कूल, यानी कि कितने ज़्यादा परीक्षार्थी वहाँ पे भरवाना चाहते थे, ज़्यादा परीक्षार्थियों की संख्या करना चाहते थे, इसलिए बोर्ड ने कम से कम 30 से ज़्यादा स्कूलों को स्थगित कर दिया है। ठीक है, जिलाधिकारी एनजी रवि कुमार की अध्यक्षता में शनिवार जिला केंद्र निर्धारण समिति की बैठक हुई और केंद्रों की सूची पर अंतिम मुहर लगी। जिलाधिकारी का कहना है कि मजिस्ट्रेटों की सत्यापन रिपोर्ट के आधार पर केंद्र हटाए और जोड़े गए हैं। मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र में बैठकर किया काम। परीक्षा केंद्र बनाए जाने के संबंध में विद्यालयों का दबाव अधिक होने की वजह से शनिवार को केंद्र से संबंधित कार्य मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र में किया गया था। जिला विद्यालय निरीक्षक रविंद्र सिंह भी वहीं मौजूद थे। उनके सभी उनके सभी कर्मचारियों के मोबाइल बंद थे। जिला विद्यालय निरीक्षक का फोन शाम को कुछ देर के लिए खुला और उसके बाद देर रात तक बंद हो रहा हो गया था दोस्तों। और मजिस्ट्रेटों की सत्यापन रिपोर्ट के आधार पर केंद्र हटाए और जोड़े गए। यहाँ पे मजिस्ट्रेट ने समस्या अपनी सम, समस्या अपनी बताई थी बोर्ड परीक्षा को कि यहाँ पे ये फर्जीवाड़ा हो रहा है, तो उसी की वजह से नई सूचना जारी की गई थी। गत वर्ष की परि, अपेक्षा परीक्षा केंद्र अधिक दिए गए हैं दोस्तों। आगरा गत वर्ष की अपेक्षा हर वर्ष परीक्षा केंद्र अधिक बनाए गए हैं। इस बार दोस्तों परीक्षा केंद्रों की संख्या अत्यधिक है पिछले साल की अगर देखी जाए तो। शैक्षणिक सत्र 2017 और 18 के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा के लिए जिले में चौदह लाख चौदह लाख चौंसठ हज़ार छात्र छात्राएं पंजीकृत थे। एक सौ चौरासी परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। ठीक है, सत्र परीक्षा में कुल एक लाख पच्चीस हज़ार नौ सौ बयालीस विद्यार्थी परीक्षा में भर गए थे। बीस हज़ार से अधिक परीक्षार्थी कम हो गए थे। एक सौ चौरासी केंद्र बनाए गए हैं, महज तीन परीक्षा केंद्र गत वर्ष में अपेक्षा कम की गई दोस्तों। और जनप्रतिनिधियों को खुश करने की कोशिश की जा रही है दोस्तों। तो यही दोस्तों एक खबर आ रही थी यूपी बोर्ड परीक्षा के द्वारा। तो जो मैंने आपको बताया कि दोस्तों अभी कम से कम 30 जिलों के अधिक जिलों का कार्य बचा हुआ है परीक्षा केंद्र के लिए। तो ये 30 जिले पता नहीं कहाँ कहाँ के हो, ये तो यहाँ पे बयान नहीं दिया गया है, पर जहाँ के भी होंगे दोस्तों मैं आपको अपडेट करता रहूँगा दोस्तों। तो ज़्यादातर अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल OM Tricks को Subscribe करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
और इस खबर को अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के जरिए, ताकि जो जो लोग पूछ रहे हैं कि परीक्षा केंद्र अभी तक क्यों नहीं बताए गए हैं वो ये सब ये सारी बात जान सके, ये सारी न्यूज़ पढ़ सकें। ठीक है, तो इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। अगर आप ये न्यूज़ पढ़ना चाहते हो तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन, आप ये न्यूज़ जाकर के पूरी पढ़ सकते हो दोस्तों। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम आपकी इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।